नमस्कार। गर्मियाँ आते ही हम गर्मी से बचने के लिए खूब सारे शरबत पीते हैं। गर्मी से बचने के लिए काफ़ी उपाय हैं जो नेचुरल है। एक ऐसा मैजिक इंग्रेडिएंट्स है जिसका नाम है सत्तू। आज हम जो का शरबत बनाएंगे, एक बाउल लेंगे, उसमें तीन बड़े चम्मच सत्तू का पाउडर डाल लेंगे। एक चौथाई कप पानी लेंगे। पहले थोड़ा सा पानी डालकर उसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ऐसा करने से इसमें गुठलियाँ नहीं पड़ती हैं। अगर हम एकदम से पानी डाल देंगे तो इसमें गुठलियाँ बन जाएगी। पानी अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो गया है और इसमें गुठलियाँ नहीं बनी हुई हैं। बाकी बचा हुआ पानी भी हम इसमें डालकर पाउडर को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। आप अपने स्वाद अनुसार इसको पतला या गाढ़ा बना सकते हैं। सत्तू और पानी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब हम इसके में मीठा डालेंगे। आप चीनी या शक्कर भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो। मैं यहाँ पर शक्कर डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच या स्वाद अनुसार, और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। आप इसमें काला नमक या नींबू भी डाल सकते हैं स्वाद के लिए। एक गिलास लेंगे, इसमें थोड़ा सा मिश्रण डाल देंगे। आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा मिश्रण इसमें डाल सकते हैं। ये बहुत ही ठंडक देता है और हमारी बॉडी को ताकत भी देता है। अब हम इसमें एक कप पानी डाल देंगे। ठंडा पानी डालकर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ताकि सारी चीज़ें आपस में मिक्स अच्छे हो जाए और इसमें स्वाद आ जाए। अब इसको और अच्छा बनाने के लिए इसमें कुछ बर्फ़ के टुकड़े डाल देंगे। जितना ठंडा होगा उतनी ही ठंडक मिलेगी। बर्फ़ डालने के बाद हम इसको ठंडा कर देंगे और सर्व करेंगे। इसे ठंडा ठंडा सर्व करिए, मज़ा लीजिए और आनंद लीजिए। अब हम दूसरा शरबत बनाएंगे। एक बाउल लेंगे, उसमें तीन बड़े चम्मच सत्तू का पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको मिक्स कर देंगे। एकदम से सारा पानी नहीं डालेंगे। ऐसा करने से इसमें गुठलियाँ नहीं बनती हैं। अगर हम एकदम से पानी डालेंगे तो इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी। लीजिए, हमारा अच्छी तरह से मिक्सचर तैयार हो गया है। इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं पड़े हैं। अब हम इसमें एक कप पानी और डाल देंगे। अच्छी तरह से इसको घुलने तक मिक्स करेंगे। आप अपने स्वाद अनुसार इसको पतला गाढ़ा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक कप पानी डाला है। आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। एक सर्विंग ग्लास लेंगे, उसमें इस मिक्सचर को डाल देंगे और डाल देंगे एक चौथाई छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर।
काला नमक एक चौथाई छोटी चम्मच, या आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच सादा नमक, हरी मिर्ची, तीखा आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ताज़ा पुदीना डाल देंगे एक बड़ा चम्मच, इससे खुशबू और स्वाद आ जाएगा। सब चीज़ें डालकर अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देंगे ताकि इनका स्वाद इस शरबत में, जो सत्तू के शरबत में आ जाए। आधा नींबू डाल देंगे। ऐसा करने से इसमें स्वाद बढ़ जाएगा और पीने में भी हमें ठंडक देगा। तीनों चीज़ें, जो भी चीज़ें हमने डाली हैं, ये गर्मी में हमें बहुत ठंडक प्रदान करती है। बारीक कटी हुई तीन से चार पुदीना की पत्तियां डाल देंगे, इससे खुशबू और स्वाद आ जाएगा। अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसमें डाल देंगे थोड़े से आइस क्यूब्स। इसको नींबू से गार्निश कर देंगे। लीजिए, हमारे दो सत्तू शरबत तैयार हो गए हैं। पीजिए, आनंद लीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।